नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अविनाश है और आप देख रहे हैं दोस्तों learners adda. दोस्तों, इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने शिफ्ट कुछ प्रोग्राम्स देखे थे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, जैसे शिफ्टिंग ज़ीरो, सभी को राइट हैंड साइड में कैसे शिफ्ट करेंगे, ओके। और उसके पहले हम लोगों ने देखा था कि कैसे रिपीटेड कैरेक्टर को रिमूव करेंगे, ठीक है। आज का जो दोस्तों वीडियो है ये, अगर मान लीजिए हमने ArrayList अगर क्लास टाइप का बनाया, ठीक है। नॉर्मल ArrayList में क्या होता है, सॉर्टिंग आपका आसानी से हो जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आपने एक ArrayList बनाया और उसमें अगर सॉर्टिंग अप्लाई करते हैं तो क्या होता है कि आसानी से वो सॉर्टिंग हो जाता है। कलेक्शन डॉट सॉर्ट फंक्शन हम लोग यूज करते हैं और आसानी से सॉर्ट हो जाता है, क्योंकि एक ही फील्ड रहता है। लेकिन अगर आपका ArrayList अगर क्लास टाइप हो तो उस केस में अगर क्लास में बहुत सारे मेंबर हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहीं पे अगर देखिए, एक मैंने स्टूडेंट क्लास बना रखा है जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ओके दोस्तों, ठीक है। तो अब मुझे रोल नंबर वाइज सॉर्टिंग करना हो या नेम वाइज सॉर्टिंग करना हो या कोर्स वाइज सॉर्टिंग करना हो, तो उस केस में होता क्या है कि आप डायरेक्ट सॉर्ट फंक्शन को यूज करेंगे तो की फील्ड के बिहाफ पे नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए क्या दिया गया है, यहाँ पर दो इंटरफेस दिया गया है। एक दिया गया है कंपेरेबल और दूसरा दिया गया है Comparator, ठीक है। इन दोनों के हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, आसानी से ArrayList जिसका टाइप क्लास हो उसके एलिमेंट को किसी पर्टिकुलर फील्ड वाइज आप सॉर्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करते हैं और इसका डिटेल में हम लोग एक एक करके जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आइए हम लोग थोड़ा फाइल के बारे में ही पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ देख रहे हैं Java Comparable, तो comparable interface impose a total ordering on the object of each classes that implements it, okay. तो यहाँ ध्यान रखना है एक ही फंक्शन होता है compare to, और ये क्या होता है सिंगल फील्ड पे अप्लाई एप्लीकेबल होता है और ये उसी क्लास में ही आपको मेंशन भी करना पड़ेगा, ठीक है। अभी हम लोग देखेंगे, इसे प्रोग्रामिंग करेंगे, समझेंगे, डिटेल में समझेंगे इसका, ओके। और Java Comparator क्या होता है, ये आपका जो है क्लास के अलग-अलग फील्ड पे आप अलग-अलग Comparator बनाएंगे और उसके अकॉर्डिंग आपको आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग मोस्टली क्या यूज़ करते हैं, जब एक ही फील्ड की अगर बात होती है उस केस में तो हम लोग कंपेरेबल यूज़ करते हैं, अदरवाइज मोस्ट ऑफ केस में हम लोग Comparator यूज़ करते हैं, ठीक है। The comparator interface imposes a total ordering on the some collections of object. Comparators can be passed to a sort method, देखेंगे हम लोग पास करेंगे कलेक्शन सॉर्ट्स के अंदर या फिर एरे सॉर्ट के अंदर हम लोग पास करेंगे Comparator, ठीक है, लिस्ट के साथ, और वो एक पर्टिकुलर फील्ड वाइज ये सॉर्टिंग भी होगा, ठीक है। अगर डिफरेंस की अगर बात करें कंपेरेबल में देखिए must define O one compare to मतलब फंक्शन हम लोग यूज़ करेंगे ये compare टू फंक्शन, इसमें कंपेयर फंक्शन को हम लोग यूज़ करते हैं, compare C O M P A R E. Okay दोस्तों, use to implement the natural ordering of object we must modify the class whose instance we want to sort. उसी क्लास में ही हम लोग को कुछ ना कुछ कोडिंग करनी पड़ती है जिस पे हम अप्लाई करना चाहते हैं। It's in the same class, मैंने वही बताया सेम क्लास में। अभी हम लोग देखेंगे एक एक करके। ओनली वन इम्प्लीमेंटेशन मैंने बताया एक ही फील्ड पे कर सकते हैं, ठीक है। और Comparator क्या है कि आप अलग अलग फील्ड पे भी कर सकते हैं, ठीक है। जितना फील्ड है उतना आप Comparator बनाइए और उसके अकॉर्डिंग सॉर्टिंग आप कर सकते हैं, ठीक है। और चलिए इन सभी को हम लोग एक एक करके पूरा वापस लौटेंगे इन सब सारे पॉइंट्स पे और एक प्रैक्टिकल करके समझते हैं। तो हम आ गए नेटबीन्स में, जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर। और यहाँ पे ऑलरेडी मैंने एक स्टूडेंट क्लास बना रखा है जो कि आप दिख रहा है आपको। यहाँ मैंने तीन फील्ड ले लिए हैं, उसके अंदर एक है इंटीजर रोल और दो String है, नेम और कोर्स, ठीक है। मैंने कंस्ट्रक्टर बनाया, फिर जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, फिर टू String को मैंने ओवरलोड किया है और साथ ही साथ मैंने एक यहाँ पर शो मेथड भी बनाया है, ठीक है। तो पहले मैं Comparator की अगर बात करता हूँ तो मैंने यहाँ पे क्या किया, सबसे पहले एक ArrayList ले लेते हैं, ठीक है। ArrayList A double R A Y ArrayList, ठीक है, ArrayList, और हमने दे दिया ArrayList student, S T U D E N T, student type T Y P E, ठीक है। स्टूडेंट टाइप आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, तो मैंने स्टूडेंट टाइप दे दिया। और अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने इसको हटा दिया और यहाँ पर भी दोस्तों हमने हटा दिया। और यहाँ पर इंपोर्ट कर लेते हैं I M P O R T, I M P O R T import Java dot U T I L util dot C O M. तो दिख रहा है आपको Comparator, Comparable आपका लैंग पैकेज से बिलोंग करता है दोस्तों। अभी हम लोग वो भी देखेंगे तो डिफरेंस क्या होता है। I M P O R T import Java dot U T I L util dot A double R ArrayList, ठीक है। और इटरेटर को भी इंपोर्ट कर लेते हैं, I M P O R T import Java dot U T I L util dot आपका iterator, I T E R iterator, ठीक है दोस्तों। और अब मैंने क्या किया यहाँ पर, अभी हम लोग एक नॉर्मल देखते हैं ArrayList और फिर स्टूडेंट टाइप बनाएंगे और फिर दोनों में सॉर्टिंग समझेंगे कि डिफरेंस कितना है, ओके दोस्तों, तो अभी मैं स्टूडेंट टाइप की ArrayList नहीं बना रहा हूँ, अभी मैं एक नॉर्मल बना रहा हूँ ताकि सॉर्टिंग का आपको अप्लाई करके दिखा सकूँ। तो मैंने एक ArrayList बनाया, A double R A Y ArrayList, ठीक है, और ये बना रहा हूँ अभी तो फ़िलहाल String बना रहा हूँ, बाद में मैं इसे रिमूव कर दूँगा और स्टूडेंट बना दूँगा, ठीक है। और A L is equal to new A double R ArrayList, और हमने ArrayList बना लिया, ठीक है दोस्तों। और अब मैं कुछ एलिमेंट ऐड कर रहा हूँ, तो L dot add, L dot add, और हमने यहाँ पर कुछ String दे दिया, सपोज कीजिए एफ एफ एफ, ओके, और इसी को मैं कॉपी कर रहा हूँ, control C control V control V control V control V, ये मैंने पाँच दे दिए। यहाँ पर सपोज कीजिए मैंने दे दिया आर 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 दे दिया, ओके, यहाँ पर मैंने एम एम दे दिया, और यहाँ पर मैंने ए ए दे दिया, ओके, और यहाँ पर मैंने जी जी दे दिया, ठीक है। इस प्रकार मैंने बहुत सारे एलिमेंट दे दिए। और अब मैं यहाँ पर देखिए, अगर डायरेक्ट आप सॉर्ट अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर लिखता हूँ C O double L collections, C O double L E C T I O N S, collections dot sort, ठीक है, एस ओ आर टी। तो यहाँ देखिए दो मेथड दिख रहा है आपको, एक तो Comparator यूज कर रहा है और एक नॉर्मल लिस्ट है। तो ये तो एक अगर एक ही फील्ड पे हो तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक ही है String, तो ये आसानी से आपका सॉर्ट कर देगा। और अगर आप इसको प्रिंट भी कर लें एफ ओ आर फोर, यहाँ पर मैं लिखता हूँ इसी को S T R I N G string S, फिर कॉलन और एल, ठीक है, और यहाँ पर S Y S sorry S O U T system dot out dot print L N और प्लस यहाँ पर एस, ठीक है। तो ये आपको भी सॉर्टिंग दे देगा। तो यहाँ पर अगर इसको आप रन कराते हैं तो आप चूँकि एक ही फील्ड है तो कोई दिक्कत नहीं है, और ये आपको आसानी से देखिए सारे सॉर्ट हो गए हैं, A A F F G G M M A R R आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। तो एक फील्ड पे तो ठीक है, ठीक है, लेकिन अगर एक से ज़्यादा क्लास में क्या हुआ, एक फील्ड तो है नहीं, वहाँ पे आईडी भी है, नेम है, रोल नंबर है। तो जब क्लास टाइप का जब ArrayList आता है तब आपको वहाँ पर Comparator और Comparable इंटरफेस की हेल्प लेनी होती है। ओके दोस्तों, तो अभी तो मैंने आपको एक फील्ड पे दिखाया, तो अब मैं इसे हटा रहा हूँ, हमारा मकसद ये नहीं है। ये तो मैं आपको दिखाया कि हम लोग एक फील्ड पे करना हो तो आसानी से ठीक हो जाता है, उसके लिए हमें Comparator और Comparable की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब मल्टीपल हो डाटा तब कैसे करेंगे, ठीक है। तो मैंने इन सभी को हटा दिया ओके, और अब मैं इसको बना लेता हूँ स्टूडेंट टाइप, ठीक है, S T U D D E N T student और ArrayList student type S T U D E N T दे दिया। ठीक है दोस्तों, अब मैं इसमें कुछ स्टूडेंट ऐड करना चाहता हूँ, तो कैसे ऐड करूँगा, A L S T U D E N T dot add, ठीक है, न्यू, क्योंकि हमने कंस्ट्रक्टर बना रखा है तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्रिएट करते ही ऐड हो जाएगा, S T U student, okay, और यहाँ पे मैंने 345 नेम दे दिया, यहाँ पर R M Ram K U M A R, ऐसे नहीं दोस्तों डबल कोट्स में, और यहाँ पे भी डबल कोट्स, ठीक है, और कोर्स में दोस्तों हमने दे दिया डबल कोट्स में जावा, और यहाँ पर हमने सेमीकोलन दे दिया। इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, कंट्रोल सी कंट्रोल वी और कंट्रोल वी कंट्रोल वी, ठीक है, और हमने यहाँ पर सपोज करिए दे दिया पी एच पी दे दिया, यहाँ पर हमने सी पी पी दे दिया, और यहाँ पर मान लेते हैं हमने कोर्स दे दिया E X C E L, हमने एक्सेल दे दिया, ठीक है। नाम चेंज कर लेते हैं, राम कुमार के जगह पर हमने दे दिया G A ji A N Gagan Kumar, यहाँ पर दे देते हैं S A ji A S A ji A R Sagar Kumar, और यहाँ पर हमने दे दिया P A W A N Pawan Kumar, ठीक है। और हमने रोल नंबर भी चेंज कर दिया, सपोज कीजिए यहाँ पे दे दिया 145, यहाँ पे दे दिया 545, और यहाँ पर दे दिया 445, ठीक है, और उसको 345 ही रहने देते हैं। इस प्रकार मैंने यहाँ पर आपको दिख रहा है चार फील्ड मैंने ऐड कर लिए। इस प्रकार आप 40 फील्ड भी ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो अभी क्या है कि अब मान लीजिए अब मैंने क्या किया, इसको यहाँ पर प्रिंट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो मैंने दोनों यूज़ कर सकते हैं, या तो आप इटरेटर यूज़ कर लीजिए। चलिए इटरेटर के थ्रू यूज़ करते हैं, ठीक है। D I S A Y display U S I N G using iterator I T E R A T O R, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले I T E R I T E R iterator okay और किस टाइप का होगा student S T U D E N T student okay और यहाँ पर I T R is equal to यहाँ पर स्टूडेंट लिस्ट डॉट इटरेटर ठीक है, और हमने फिर W H I L E W H I L E while और ये वाला मैं यूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। तो हैज़ नेक्स्ट और हमने स्टूडेंट में टाइप कास्ट कर लिया। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया S T U D E N T student okay और इधर मैं नेक्स्ट नहीं लिखना चाहता हूँ तो अच्छा सा नाम दे देता हूँ एस टी ठीक है। तो मैंने सारे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिए। अब मुझे डिस्प्ले करना है तो मैं क्या लिखूँगा एस ओ यू टी ठीक है, और लिखते ही हमारा सारा सारा रिकॉर्ड आ जाएगा एस टी में, जो कि हमने टू स्ट्रिंग मेथड को ऑलरेडी ओवरलोड कर रखा है, ठीक है। अभी आप रन कराएंगे तो प्रॉपर रन करेगा ये और सारा रिकॉर्ड आपको एज इट इज़ डिस्प्ले कर देगा। देखिए आ रहा थ्री फोर्टी फाइव राम वगैरह जो भी है उसके अकॉर्डिंग आउटपुट आपका आ रहा है, ठीक है। ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने टू स्ट्रिंग मेथड को ओवरलोड कर रखा, कर रखे हैं। अब सॉर्टिंग नहीं हुआ, लेकिन अब सॉर्टिंग के लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे, ठीक है, हम लोग यूज़ करेंगे, पहले यूज़ करते हैं कंपेरेबल और उसके बाद फिर यूज़ करेंगे Comparator, ठीक है। क्योंकि अगर आप डायरेक्ट अगर यूज़ करना चाहेंगे C O double L collection C O double L E, ठीक है, मान लीजिए आप कलेक्शन यूज़ करना चाहते हैं डॉट, तो यहाँ पे देखिए क्या आ रहा है एस ओ आर टी, तो लिस्ट है, तो लिस्ट में अगर आप लिखते हैं ऐसे तो क्या है, एरर आ रही है। आप ऐसे नहीं लिख सकते क्योंकि किसके बिहाफ पे कर रहे हैं पता ही नहीं है। तो यहाँ पे देखिए अगर आप माउस ले जाएंगे तो एक एरर आ रही है, क्या एरर है, no suitable method found sort ArrayList student, method collection T sort is not applicable, interface variable T one has incompatible bounds, ठीक है, अपर बाउंड्स Comparable. तो यहाँ पर Comparable के बारे में हम लोगों ने लिस्ट तो देख लिया, लेकिन सॉर्टिंग कैसे करना है उसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था। ये हम लोग Comparable को यूज़ करते हैं। यहाँ पे अभी मैंने लिख दिया एज इट इज़ और मैं आ गया स्टूडेंट क्लास पे, ठीक है। और यहाँ पर आने के बाद मैंने लिखा यहाँ पर I M P O R T import Java dot L A N G lang dot C O M Comparable, ठीक है। और यहाँ पर हमने लिखा implements I M P L E implements C O M comparable, ठीक है। और यहाँ ऑब्जेक्ट मतलब इसी क्लास पे अप्लाई करना है तो एस ट्वेंटी दे दीजिए, ठीक है। तो S T U D E N T student. अब देखिए क्या हो रहा है, यहाँ जो compare to method है ये हमें ओवरलोडिंग करने के लिए बोल रहा है। तो जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे यहाँ पर, ये देखिए, ठीक है, तो आपका ये compare to method आप देख रहे हैं यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, ठीक है दोस्तों। तो अब हमें यहीं पर लॉजिक लिखनी है, ठीक है। तो मैं स्पेशली रोल नंबर पे अप्लाई करना चाहता हूँ, ठीक है, जिस फील्ड पे भी आप अप्लाई करना चाहें। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, लिखा पहले तो एस डायरेक्ट आप लिख सकते हैं, चूँकि स्टूडेंट का ही ऑब्जेक्ट है वो, तो आप ऐसे लिख सकते हैं, हम्म, रोल नंबर है हमारा, तो इफ़ लिख दीजिए और सारे ऑब्जेक्ट को आप कंपेयर कर लीजिए। कैसे लिखेंगे, R O double L roll dot अगर ग्रेटर देन है ओ डॉट रोल, ठीक है, अगर ये वैल्यू बड़ी है, ठीक है, अगर ये वैल्यू बड़ी है तो क्या रिटर्न करना है आपको, R E T U R N return one. और अगर ऐसा नहीं है E L S E else if, और यहाँ पर हमने क्या बात कर लिया, अगर ये कंडीशन फॉल्स है R O double L roll अगर लेस देन है O dot R O double L roll, ठीक है, तब minus one R E T U R N return minus one. और लास्ट में दोस्तों E L S E else हमने लिखा return R E T U R N return zero, ठीक है, हमने लिखा रिटर्न ज़ीरो, ठीक है। तो रोल नंबर वाइज कर लिया, तो वो जो सॉर्टिंग करेगा दोस्तों वो करेगा आपका रोल नंबर वाइज, ठीक है। अब, अब देखिए यहाँ पे एरर नहीं आ रही होगी, यानी हमने क्या कर लिया, Comparable यूज़ कर लिया, तो उसकी वजह से क्या हो गया, हमारा एरर जा चुका है। यानी ये जो अगर आप Comparable यूज़ करते हैं तो सिर्फ एक ही फील्ड पे देखिए, ये जो मैंने लिखा था यहाँ पे, अगर आप गौर से लिखें यहाँ पे, तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, मस्ट डिफाइन और compare to use to implement natural ordering The same class only one implementation. समझिए इस चीज़ को, ओनली वन इम्प्लीमेंटेशन, इसका मतलब सिर्फ एक ही फील्ड पे आप काम कर सकते हैं। Implemented frequently in API, string wrapper class कोई भी हो सकता है, डेट वगैरह, ठीक है। तो एक ही फील्ड पे आप अप्लाई कर सकते हैं, इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो अब अगर आप रन कराएंगे तो आपका ये रोल नंबर वाइज देखिए आपका आउटपुट आ रहा है 145, 345, 445, 545, यानी आपका रोल नंबर वाइज क्या हो गया, ये शॉर्ट हो चुका है। तो नेम करना है तो फिर वहीं जाकर चेंज इसकी, मतलब आप अलग-अलग बना कर नहीं रख सकते हैं, समझ रहे हैं, आप अलग-अलग बनाकर नहीं रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों Comparator में ऐसा बात नहीं है, आप अलग-अलग फील्ड के लिए आप बना सकते हैं, ठीक है। और कंपेयर मेथड को हम लोग वहाँ पर जाकर क्या यूज़ करते हैं, एक्सेस करते हैं। तो कैसे काम करेंगे, हाँ, ये Comparator के बारे में समझते हैं। ये तो हमने Comparable के बारे में बात किया, ठीक है दोस्तों। आइए हम लोग बात करते हैं अब Comparator के बारे में। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे देखिए तीन Comparator बना रहा हूँ। पहला मैंने लिखा name comparator, N A M E name, C O M P A C O M P A R A T O R, नॉम name Comparator rater, ठीक है। एक तो ये बना लिया। उसके बाद मैं एक और बनाना चाहता हूँ कोर्स Comparator, अलग अलग फील्ड पे जिसके अकॉर्डिंग जाना चाहें आप। तो मैंने लिख दिया course comparator, C O U R S E course, C O M P A R A T O R, course comparator. उसके बाद मैंने यहाँ पर फिनिश लिख दिया और यहाँ पे राइट क्लिक करके मैंने जावा क्लास ले लिया एक R O double L roll C O M P A R A T O R, roll comparator भी हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पर क्या किया, इन सभी को हटा देते हैं, ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे भी हमने अब यहाँ पर हमें कोडिंग लिखनी है, तो चलिए हम लोग कोडिंग लिखना शुरू स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो हम रोल नंबर Comparator बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमने लिख लिया I M P L E implements C O C O M comparator, ठीक है, C O M P A R A T O R comparator, और किस टाइप का, S T U D E N T student, ठीक है। और यहाँ पर मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ package I M P O R T import और जावा डॉट हमने लिखा U T I L util dot C O M comparator, ठीक है दोस्तों, ये लिख लिया हमने। और यहाँ पर इस पर क्लिक करते हैं, हमारा कंपेयर वाला जो है कंपेयर फंक्शन ये हमारा कॉल हो गया, ठीक है। और अब हमें इसे इम्प्लीमेंट करना है। ओके दोस्तों, तो हमने यहाँ पे लिखा, क्या लिखा, इफ अगर स्ट्रिंग की बात आएगी तो compare टू हम लोग फंक्शन के थ्रू इम्प्लीमेंट करेंगे। अब यहाँ पे क्या है, ओ वन, तो हमने लिखा O one dot R O double roll अगर बड़ी हो ओ टू डॉट रोल से, ठीक है, then R E T U R N return one, ठीक है। फिर हमने लिखा E L S E else if, उसके बाद हमने लिखा यहाँ पे अगर ओ वन डॉट यहाँ पर R O double L roll अगर लेस देन हो ओ टू डॉट रोल से कंपैरिजन में R E T U R N return minus one, ठीक है, else E L S E else return zero, R E T U R N return zero, ठीक है, कंट्रोल एस। अब हमने क्या किया, हमने एक कंप्यूटर तैयार कर लिया रोल के अकॉर्डिंग। अब आ जाते हैं हम लोग, इस लाइन को मैं कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी। अब हम आ गए नेम वाले पे, ठीक है, और आगे यहाँ पे भी हमने Comparator बना लेते हैं और इम्प्लीमेंट्स हमने लिखा I M P L E implements C O M comparator, ठीक है, किसके लिए, S T U D E N T student class के लिए। और यहाँ फिर से भी क्लिक कर दीजिए, कंपेयर फंक्शन को हमें इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है। और यहाँ पर हमने इसको क्या कर लिया, हटा दिया, कंट्रोल एस। और बाकी चीज़ों को मैं हटा देता हूँ, ज़रूरत है नहीं हमें, तो यहाँ पर जाकर हटा दिया और यहाँ पर जाकर हटा दिया, ठीक है। अब हमें compare टू फंक्शन यूज़ करना है, क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है स्ट्रिंग का, तो हम कैसे लिखेंगे, क्योंकि ये है हमारा नेम जो वो स्ट्रिंग है, तो हमने लिखा यहाँ पर इफ, यही सीखने वाली बात है दोस्तों कैसे इम्प्लीमेंट करना है, कि O one, O one dot compare to C O M compare to ठीक है, O one dot compare to, अगर ऐसे लिखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, हमें लिखना पड़ेगा ओ वन डॉट नेम, ठीक है, dot compare to C O M compare to O two dot name, okay, अगर ये वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो आती है, ठीक है, तो हमने लिखा R E T U R N return one. इस प्रकार हमें यूज़ करना है। उसी प्रकार अब मैंने यहीं पर एल्सिफ में इसे कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, हमने इसको कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी और कंट्रोल we, और हमने लिखा यहाँ पर E L S E else if, और अगर ये लेस देन ज़ीरो हो जाता है तब यहाँ पर माइनस वन, और फिर हमने लिखा E L S E else, और यहाँ पर R E T U R N return यहाँ पर ज़ीरो। ठीक है, इस प्रकार हम लोग नेम के ऊपर काम कर लिया। और सेम दोस्तों हमें काम करना है कोर्स के ऊपर भी सेम यही लिखना है। ठीक है, क्योंकि स्ट्रिंग का कंपेयर करते हैं तो कंपेयर टू फंक्शन यूज़ करते हैं। तो सेम दोस्तों हमें ये मैं कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, मैं ये कोर्स पे अप्लाई करना है तो यहाँ पर कंट्रोल सी आ जाइए कोर्स वाले पे, सेम हमें कोर्स वाले पे भी अप्लाई करना है। ठीक है, तो यहाँ पे I M P O R T import Java dot U T I L util dot course, sorry comparator C O M comparator, और यहाँ पर I M P L E implements हमने लिखा सी ओ एम comparator. ओके, किस लिए, किसके लिए, स्टूडेंट क्लास के लिए, S T U T student class के लिए। और उसके बाद यहाँ पर इम्प्लीमेंट्स ऑल, और इस चीज़ को डिलीट कर दें हम लोग। तो हमने दोस्तों इसको यहाँ पर डिलीट कर दिया, कंट्रोल एस कंट्रोल वी। ठीक है, अब नेम को हटा के सिर्फ हमें कोर्स लिख देना है यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर हमने C O U R S E course और यहाँ पे भी कोर्स।
C O U R S E course, ठीक है। यहाँ पे भी दोस्तों course, C O U R S E course, और यहाँ पे भी आप फाइंड एंड रिप्लेस भी यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा सही रहेगा, एक ही बार में हो जाएगा। और यहाँ पे भी C O U R S E course, ठीक है। तो इस प्रकार हमने अलग-अलग फील्ड के लिए अलग-अलग Comparator बना लिया है। ओके दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। तो अब क्या होगा हमारा, अब हम जिसके अकॉर्डिंग चाहें उसके अकॉर्डिंग हम दोस्तों सॉर्टिंग कर पाएंगे। लेकिन कंपेरेबल में ऐसा नहीं था, सिर्फ एक ही फील्ड पे वो क्या था, कन्फाइंड था, यानी हमारा सीमित था। ओके दोस्तों, तो इसमें हमारा ये फ़ायदा हो जाता है Comparator यूज़ करते हैं तो। ठीक है, अब आइए अप्लाई करते हैं। ये हमने तीन बना लिए। पहला नेम, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा है, पूरा कोड एक ही बार में। ठीक है, इसको मैं थोड़ा कोड को अरेंज कर लूँ ताकि आप एक ही बार में पढ़ पाएँ। ठीक है, कंट्रोल एस, और यहाँ पर दोस्तों हमने कंट्रोल एस कर लिया। ठीक है, तो हमने नेम के लिए कर लिया, कोर्स के लिए कर लिया। ओके दोस्तों, और उसी प्रकार हम रोल नंबर पे भी देखें तो रोल नंबर के लिए भी हमने बना ही रखा है। इस प्रकार हमने तीनों ही फील्ड के लिए Comparator बना लिया। अब हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें कौन से फील्ड पे सॉर्टिंग करना है। ठीक है, ये तो कंपेरेबल यूज़ किया था हमने, अब मुझे Comparator यूज़ करना है तो मैं क्या लिखूँगा, C O double L collections dot S O R T sort, हम यूज़ करेंगे ये वाली। ठीक है, अब इसको सॉर्ट करना है तो किसके अकॉर्डिंग सॉर्ट करना है तो वो हम लिखेंगे। मैं लिखूँगा न्यू एन डब्ल्यू न्यू, मुझे नेम वाइज करना है। ठीक है, तो नेम Comparator यहाँ पे हमने यूज़ कर लिया। अब हमारा क्या होगा, नेम वाइज जो है आपका ये सॉर्टिंग हो जाएगा। अब ये दोस्तों ये शो फंक्शन नहीं यूज़ हो रहा है, अब ये आपको कॉल हो रहा है टू स्ट्रिंग मेथड। तो देखिए अगर आप इसको रन कराते हैं, ठीक है, तो आउटपुट देखिए क्या आ गया। देखिए पहले गगन आया है, फिर पवन है, फिर राम है, फिर सागर है। ओके, तो ये हमारा सॉर्ट हो गया। आप यहाँ पर देखिए अभी हम तो यूज़ कर रहे हैं टू स्ट्रिंग को, इसको मैंने कमेंट कर दिया और यहाँ पर लिखा S T dot show function जो हमने ऑलरेडी बना रखे हैं उसमें। ठीक है, तो अब आपको आउटपुट के साथ दिखेगा, मतलब सारे कंटेंट वही रहेंगे, थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा क्योंकि हमने उसमें लिखे रोल नंबर है तो हमने रोल नंबर वाइज नहीं करवाया, हमने करवाया नेम वाइज। तो देखिए पहले गगन है, फिर पवन है, अल्फ़ाबेटिकली क्या हो चुका है, सॉर्ट हो चुका है दोस्तों। ओके, ये तो हो गया हमारा नेम वाइज। अब मान लीजिए मुझे कोर्स वाइज करना है, तो मैंने क्या कर लिया, इसी को कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, और कॉपी करने के बाद मैंने इसको क्या कर लिया, कमेंट कर दिया। और अब मैं चाहता हूँ कोर्स वाइज, तो कंट्रोल वी और यहाँ पे हटा कर क्या यूज़ कर लूँगा मैं, course, C O U course comparator, हो गया। तो अब देखिए यही चीज़ जो है आपका कोर्स के अकॉर्डिंग आपको आउटपुट मिलने वाला है। ठीक है, देखिए क्या हो गया, पहले सी प्लस प्लस, फिर एक्सेल, फिर जावा, फिर पी एच पी। तो समझिए इस चीज़ को, कंपेरेबल में क्या था कि सिर्फ एक ही फील्ड की बात हो रही थी। आइए वापस हम लोग चलते हैं इस वाले फाइल पे और चीज़ों को और गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। Okay, must define compare to function. Comparable में एक ही फंक्शन था compare टू, और वहाँ पे क्या था, कंपेयर फंक्शन था। अगर Comparator की अगर बात करें, use to implement natural ordering of object, we must modify the class whose instance we want to sort. ठीक है, तो क्लास को हमने मॉडिफाई किया, जैसा कि आपने देखा कैसे मॉडिफाई किया दोस्तों। जैसे यहाँ देखिए, अगर बात करें स्टूडेंट क्लास की, इस क्लास में तो हमने क्या किया, मॉडिफाई किया कि नहीं। यहाँ पे हमने कंपेरेबल लिखा, उसके बाद यहाँ देखिए compare to function use किया, समझ रहे हैं। तो इस पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिए जो मैंने यहाँ पर लिख रखा है। क्या लिखा है कि you you must define to you to implement the natural, ठीक है, we must modify it in the same class. उसी क्लास में अगर देखें ये जो compare to function हमने यूज किया है, अगर देखें तो कहाँ यूज़ किया है, स्टूडेंट क्लास के अंदर ही तो किया दोस्तों, समझ रहे हैं। तो यानी सेम क्लास में है, ये पॉइंट भी क्लियर हो गया। उसके बाद अब बात करते हैं ओनली वन इम्प्लीमेंटेशन, किसी भी एक ही फील्ड पे कर सकते हैं, या तो नेम पे कर सकते हैं, या कोर्स पे कर सकते हैं, या फिर आप रोल नंबर पे कर सकते हैं, मतलब एक ही फील्ड पे लिमिटेड है। क्योंकि implemented, implemented frequently in API, जैसे String क्लास में तो आपको ये compare to function जो है आपको मिलता ही है, ठीक है, तो आप उसको यूज कर सकते हैं। इन Comparator में ऐसी नहीं है। Comparator की अगर बात करें, मस्ट डिफाइन कंपेयर, ठीक है, कंपेयर फंक्शन को हम लोग डिफाइन करते हैं। यहाँ देखिए अगर वापस आएँ अलग अलग Comparator पे, ठीक है, हम आ गए। तो यहाँ क्या देख रहे हैं, जैसे नेम Comparator कंपेयर फंक्शन ही है, कोर्स Comparator में देखिए कंपेयर फंक्शन को ही हमने क्या किया है, इम्प्लीमेंट किया है दोस्तों। ओके, तो इस चीज़ को आपको समझने वाली बात है यहाँ पर कि कैसे हम लोग यूज़ करते हैं। फिर रोल Comparator, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तीनों फील्ड वाइज हम लोग क्या कर रहे हैं, सॉर्टिंग कर रहे हैं, और कैसे यूज़ करना है वो मैंने यहाँ पर दोस्तों लिख रखा है। ठीक है, आपको जैसे मैंने नेम कोर्स यूज़ कर रखा है उसी प्रकार आप रोल नंबर भी यूज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अब वापस आते हैं इसी फील्ड पे, यहाँ पे आ गए। उसके बाद we can provide comparators for classes that we do not control, ठीक है, उन सभी क्लासेस को भी हम लोग Comparator क्रिएट कर सकते हैं। We can have multiple implementation, आपने देखा नेम वाइज हमने अलग किया, कोर्स वाइज हमने अलग किया, रोल नंबर वाइज हमने अलग किया, ठीक है, third party classes. Java ठीक है, तो इस प्रकार हमने बहुत सारे बिल्ट इन रहते हैं जो प्री डिफाइंड होते हैं, उसको भी आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, जब एक ही फील्ड की बात हो उस केस में तो आप यूज़ कर सकते हैं। कस्टम है तो कस्टम के बारे में हम लोगों ने बातें किया दोस्तों कि ये सारे क्या हैं आपके कस्टम ही तो है, सारा आपने अलग-अलग अपने नीड्स के अकॉर्डिंग सारा सारा बनाया है दोस्तों। ओके, तो ये बहुत ही ज़्यादा दोस्तों यूज़ होता है आपका कंपेरेबल और Comparator इंटरफेस बहुत ज़्यादा यूज होता है। और जब भी आपको ज़रूरत हो तो आप कहे तो कंपेरेबल यूज़ कर लीजिए या फिर आप Comparator यूज कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, और बहुत ही बेहतरीन ये दोनों इंटरफेस है, अलग-अलग फील्ड वाइज पे आप, आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ठीक है, नेम, कस्ट, कोर्स और रोल नंबर वाइज हमने बना रखा है। अगर आप रोल नंबर वाइज भी इम्प्लीमेंट करना ही चाहते हैं तो मैं फिर से इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल वी, और मैंने इसको भी कमेंट कर दिया। मुझे चाहिए रोल नंबर वाइज, तो मैं लिख दूँगा यहाँ पर कोर्स को हटाकर roll, R O double L, ठीक है, रोल Comparator. तो अब देखिए इसको राइट क्लिक करके रन कर लीजिए, तो आपका ये रोल नंबर वाइज भी देखिए आ गया, 145, 345, 445 और 545, सारे रोल नंबर वाइज सॉर्ट हो चुका है दोस्तों। इस वक्त Comparator हमने तीनों बना लिया, तीनों को यूज कर लिया और Comparable भी यूज कर लिया। ओके दोस्तों, तो I hope इस वीडियो में आपको काफ़ी मज़ा आया होगा। और देखिए दोस्तों, इसको थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको काफ़ी ज़्यादा, तब और अच्छे तरीके से कंसेप्ट का आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ जो भी कंपैरिजन हो रहा है वो ऑब्जेक्ट हो रहा है, यानी जो भी बातें हो रही हैं वो सारा सारा दोस्तों हम लोग ऑब्जेक्ट के फॉर्म में ही कर रहे हैं। तो यहाँ देखिए बहुत सारा फाइल है, पहला फाइल आपका स्टूडेंट फाइल है, दूसरा ArrayList स्टूडेंट टाइप है, फिर ये तीन Comparator है। तो टोटल अगर बात करें तो 5 फाइल है दोस्तों, ओके, इस पूरे प्रोग्राम में। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को मैं यहीं पर फिनिश करता हूं दोस्तों। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.